हेलो दोस्तों, तानसी किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे आलू, मटर और टमाटर की सब्ज़ी, जो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए आइए बनाते हैं आलू, मटर और टमाटर की सब्ज़ी। सबसे पहले एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, को उबाले थे, वो फ्राई कर लेंगे। आलू फ्राई हो जाएगा तो इसे हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे। फिर उसी तेल में हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे तड़के के लिए, दो तेज़पत्ता डालेंगे और एक खड़ा लाल मिर्च डालेंगे। उसके बाद इसमें हम प्याज डाल लेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो उसके बाद हम इसमें टमाटर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम लहसुन कुटी डालेंगे और अच्छे से इसको मिला लेंगे। अब हम इसमें ये मटर डाल देंगे। मटर डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इस मटर में नमक डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और पाँच मिनट के लिए इसको ढककर अच्छे से मटर को पका लेंगे। पाँच मिनट के देखिए, जब तक मटर पक रहा है, हम स्पाइसेस ले लेंगे। स्पाइसेस में मैंने मीट मसाला लिया है, थोड़ी सी हल्दी ली है, लाल मिर्च पाउडर लिया है, धनिया पाउडर और ये गरम मसाला लिया है। इस मटर में सारे स्पाइसेस डाल देंगे। इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी में हम ये जो आलू फ्राई किए थे, उसको डाल के अच्छे से मिला लेंगे। उसको ढक के दो मिनट तक अच्छे से पकाएँगे। मटर और आलू एकदम अच्छे से भून गया है। अब इसमें हम अपने ग्रेवी के हिसाब से पानी डाल लेंगे। जितनी ग्रेवी हमें रखनी है उसके हिसाब से।
अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के गार्निश कर लेंगे। ये देखिए हमारी आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। देखिए, आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।